अस्सलामुअलैकुम। नर्सरी क्लास नर्सरी क्लास में आज हम हमारी मदनी की English की बुक है, उसमें सीखेंगे। तो हम क्या सीखेंगे कि हम page number forty one, page number forty one पे ए फॉर एप्पल सीखेंगे। क्या सीखेंगे? ए फॉर एप्पल। देखो यहाँ पर ए लेटर हमें लिखा लिख कर दिया हुआ है और एप्पल का पिक्चर है, तो इसे क्या बोलेंगे हम? ए फॉर एप्पल बोलेंगे। क्या बोलेंगे? A for apple. A for ant भी बोलते हैं, ए फॉर एक्स भी बोलते हैं, ए फॉर एप्पल भी बोलते हैं। तो आपको बोल बोल कर लिखना है कि क्या है। देखो यहाँ पर हमें डॉट दी हुई है, वो डॉट को मैच करेंगे और हम क्या लिखेंगे? ए फॉर एप्पल लिखेंगे। तो देखो slanting line, slanting line, sleeping line, कैसे लिखेंगे हम लोग? Slanting line, slanting line, sleeping line. तो क्या बनेगा? ए फॉर एप्पल। तो इस तरीके से आपको ए फॉर एप्पल लिखना है। Slanting line, slanting line, sleeping line, slanting line, slanting line, sleeping line, slanting line, slanting line, sleeping line, slanting line, slanting line, sleeping line. तो क्या हुआ? A for apple. तो इस तरीके से आपको ए फॉर एप्पल लिखना है, वो आपका होमवर्क है। तो देखो पेज नंबर फोर्टी पे हमने क्लास वर्क करा, उसके बाद पेज नंबर फोर्टी टू, तो पेज नंबर फोर्टी टू पर भी हमें A for apple class work ही करना है, तो वो करेंगे। और इस, उसके बाद पेज नंबर फोर्टी थ्री, उस पर भी, उस पर होमवर्क है, वो आपको करना है। तो देखो हम क्लास वर्क करेंगे फोर्टी टू, तो उस पर भी हम लोग क्या लिखेंगे? ए फॉर एप्पल लिखेंगे। क्या लिखेंगे? A for apple. तो इस तरीके से आपको ए फॉर एप्पल लिखना है और ध्यान से लिखना है कि हम ये टू लाइन में ही लिखेंगे, रेड लाइन से ब्लू लाइन, ये दो लाइन में ही हमें ए फॉर एप्पल लिखना है। हम क्या लिख रहे हैं? A for apple. तो ये डॉट डी हुई है, वहाँ पर हम slanting line, slanting line, sleeping line, slanting line, slanting line, sleeping line. तो क्या हुआ? A for apple. तो इस तरीके से आपको ए फॉर एप्पल लिखना है। तो ये आपका होमवर्क है। उसके बाद पेज नंबर फोर्टी थ्री, तो देखो ये होमवर्क है, तो आपको page number forty one, forty two और फोर्टी थ्री होमवर्क करना है, वो आपका होमवर्क है। तो सब बच्चों को अच्छे से याद रखना है कि आपका होमवर्क कितना है। तो आपको ए लिखना है। क्या लिखना है? ए फॉर एप्पल लिखना है, वो भी तीन पेज भर के।